इस बार क्या सोचा है? क्या लगाओंगे? सोच रहा हूँ इस बार मटर लगाओं पर दो साल पहले जब मटर लगाई थी तब पता है न क्या हुआ था? हाँ हाँ, याद है, आधी मटर खराब हो गई थी लेकिन तब तो उसमें कीड़ा लग गया था न, इस बार मैं ध्यान रखूँगा ठीक है, और फिर करोगी क्या इतनी सारी मटर का? मटर पुलाव बनाएंगे, और भर पेट क्या? जी भर खाएंगे, और क्या? राम की बात सुनकर उसकी पत्नी नंदिनी भी हस्ती, कुछ दिनों बाद, पहले पौधे आए और फिर उन पर हरी हटरी मटर लगनी भी शुरू हो गई, हर गुजरते दिन के साथ अपनी भरी पूरी फसल को देख कर, राम फूला नहीं समा रहा था, नंदिनी, ओ नंदिनी, चलो जरा, तुम्हें कुछ दिखाना है, पर अभी बहुत काम है, अरे ये काम तो होते रहेंगे, तुम चलो मेरे साथ, इतना कहकर, राम ने नंदिनी का हाथ पकड़ा, और उसे लेकर सीधा अपने खेत पहुचा, खेत देखकर नंदिनी के चहरे पर भी मुस्कान आ गई, पूरा खेत हरी-भरी मट्रों से भरा हुआ था, उपर वाले की किरपा से बहुत बढ़िया फसल हुई है इस बार, तुम देखना नंदिनी, इस बार खुब अच्छे पैसे मिलेंगे इन मट्रों के, मैंने सोच लिया है, ऐसे आते ही सबसे पहले घर की छट सो दरवाऊंगा, और कोई खर्चा है क्या? हाँ है न, एक बढ़ियां सी साड़ी भी दिला देना मुझे, हाँ हाँ हाँ, ले लेना, एक नहीं, तुम दो साड़ियां ले लेना इस बार दो, अब खुश? हाँ जी, बहुत खुश, मटर की बढ़ियां फसल देखकर दोनु पती पतनी सपने संजोने लगे, दूसरी तरफ पूरे गाउं में भी ये खबर फैल चुकी थी, कि इस बार राम की फसल बहुत बढ़ियां हुई है, और फिर एक दिन राम की घर के बाहर एक चमचमाती कार आकर रुखी, और कार से उत्रा, इलाकी का विधायक रामवतार सिंग्ग, अरे विधायक जी, आप राम राम, राम राम भाई, कैसे हो? उपर वाले की कृपा है विधायक जी, कृपा तो वाकई बहुत हुई है तुम पर, मैंने सुना है, इस बार तुम्हारी मटर की फसल बहुत अच्छी हुई है? हाँ विधायक जी, सब भगवान की दया है, तो क्या सोचा है? किसे बेचोगे अपनी मटर? अभी तो कुछ ऐसा सोचा नहीं है विधायक जी, जहां सही दाम मिल जाएगा, वहीं दे दूँगा? अरे तो हम काय के लिए हैं? हमको दे दो अपनी सारी मटर, हम पूरे 15 रुपे देंगे तुम्हें, एक किलो के? पर शहर में तो इस बार 25 से 30 रुपे किलो भिक रहे हैं मटर देखो राम, मटर है, के हो नहीं, जो कई महिने संभाल लोगे दो दिन बाद सूखने लगेगी सारी की सारी, मेरे पास स्टोरेज की सो विधा है मैं तुम्हारी सारी मटर खरीद लूँगा, आथो आथ हमेशा फायदा उठाता है, हमसे कम पैसो में फसल खरीद कर शहर में उचे दामों पर बेचता है मेरी मानों तो आपको कुछ और लोगों से भी बात करनी चाहिए इतना असान नहीं है नंदिनी, रामा आवतार की मर्जी के बगैर कोई व्यपारी मेरी मटर नहीं लेगा उससे कोई बैर नहीं लेना चाहता, और मुझे डर इस बात का है कि अगर सारी मटर यहीं सड़ गई, तो एक पैसा नहीं मिलेगा अच्छा, तो फिर क्या कर सकते हैं, पिधायक जी के नजर हमारी फसल पर है, तो बेचनी तो उसा ही पड़ेगी, अच्छा सुनो, अब खाने में क्या बनाया है घर्मा घर्म मटर पुलावे जी अरे वा, तो जल्दी से ले आओ फिर, बड़ी भूक लगी है पिछली बार राम ने अपने खेत में धान बोई थे और उस बार भी उसकी फसल अच्छी हुई थी तो घर में चावलों की कमी नहीं थी और जब इस बार मटर आई तो नंदिनी ने सबसे पहले मटर पुलाव बना कर ही राम को खिलाया क्योंकि मटर पुलाव राम को बेहत पसंद भी था जब राम और नंदिनी खाना खा रहे थे तब ही उन्हें बाहर से शोर सुनाई थिया लोगों के चीक में चिलाने की आवाजे आ रहे थी दोनों ने फॉरण बाहर निकल कर देखा तो पुरा गाउ जल रहा था आग बहुत बढ़ चुके थे लगबख सारे घर जल रहे थे बस एक राम का घर सुरक्षित था क्योंकि वो उसके खेट के किनारे ही था और बातिके घरों से दूर था राम खाना छोड़ कर फॉरण लोगों की मदद के लिए दोड़ा काफी देर बाद आग तो बुझाली गई लेकिन गाउं के सारे घर जल कर राख हो चुके थे सारा सामान सारा राशन सब कुछ राख बन चुका था इमत रखिये आप सब हम सब मिलकर कुछ न कुछ जरूर कर लेंगे पूरा गाउं रामावतार विधायक के पास पहुंचा गाउं के लोगों ने विधायक से अपनी परिशानी बताई तो विधायक ने उन सब को दुद्धकार दिया जलो अब क्या बस यही काम रह गया है गाउं के लोगों को विधायक पर गुस्सा आ रहा था पर वो मजबूर थे और मुह लटका कर वहां से जाने लगे तब ही विधायक ने राम को आवाज लगाई अरे राम यहाओ इनका जक्कर छोड़ो तुमारी फसल तो ठीक है न आँ जी मेरी फसल तो बिलकुल सुरक्षित है आ तो एक काम करो आँ सोला रुपे ले लेना भाई लेकिन अब जल्दी सौदा पका करो और सारी मटर यहाँ पहुचाओ समझे विधायक जी माफ करो लेकिन मैं आपसे कोई सौदा नहीं करना चाहता अच्छा तो क्या करेगा मटर का किसी और को मैं तुझे बेचने नहीं दूँगा मैं चाहे तालाब मैं डाल दूँ पर आपको नहीं दूँगा अपनी मटर राम अफ्तार ने मजबूर गाउंवालों की मदद नहीं की इस बात से राम बहुत नाराज था उसने विधायक से सौधा करने से साफ इंकार कर दिया फिर घर लोटते हुए उसने गाउं के कई बच्चों को भूख से रोते बिलगते देखा और फिर अंदिनी घर में कितना चावाल है काफी है वैसे क्यों पूछ रहे हो मारे पास मटर की कोई कमी नहीं है तुमें एक काम करो मैं कुछ लोगों को साथ लेकर एक बड़ा चूला बनाता हूं और तुम गाउं की औरतों के साथ मटर पुलाओ बनाने की तयारी करो सबके लिए जब तक मेरे घर में मटर और चावल का एक भी दाना है मेरे गाउं का कोई बच्चा भूख से नहीं रोएगा लेकिन फिर हम लोग अपने बारे में बाद में सोचेंगे नंदिनी विलहल गाउं के बारे में सोचना है नंदिनी ने इसके बाद कुछ नहीं कहा और खाना बनाने की तयारी शुरू कर दी अगले कुछ दिनों तक नंदिनी की रसोई में धेर सारा मटर पुलाओ पकता रहा और गाउं के लोगों की भूख मिटाता रहा पूरा गाउं राम और नंदिनी के वो दुआएं दे रहा था लेकिन फिर धीरे धीरे राम के घर चावल और मटर खत्म होने लगे और राम और नंदिनी सोच में पढ़ने लगे तभी एक दो पहर को कुछ ऐसा हुआ जिसकी उमीद किसी को नहीं थी अरे मुख्यमंत्री साहब आप मुझ गरीब के घर राम राम साहब अरे नंदिनी अरे बस करो भाई तुम पहले ही बहुत कुछ कर चुके हो यहाँ जो कुछ हुआ उसके बारे में मुझे सब पता चल चुका है लेकिन अब किसी को परिशान होने की जरुवत नहीं है मैंने यादेश्ट दे दिये कलेक्टर साहब सारी विवस्था कर देंगे बहुत बहुत सुक्रिया साहब अब तो कुछ नहीं चाहिए चाहिए हमें चाहिए तुम्हारे जैसे उम्मी दुआर जो सच्चे दिल से जनता की सेवा करें यहाँ के विधायक की सारी पोल पट्टी खुल चुकी है और इस बार के चनाव में तुम्हें इस इलाके से टिकट देना चाहता हूं ताकि यहाँ सही मायने में विकास हो सके सीएम साहब की बाद सुनते ही गाउव के लोग सीएम साहब और राम की जै के नारे लगाने लगे सीएम भी समझ चुके थे कि अब राम को विधायक बनने से कोई नहीं रोक सकता क्योंकि जनतार राम के साथ थी राम ने भी हाँ कर दी और फिर सीएम साहब के जाने के बाद सुनिये ना जब आप विधायक बन जाएंगे तब तो मेरी लिए साड़ी ला देंगे ना हाँ हाँ इस बार पक्का कडाके बरी ठंड में ब्रिजेश चंगल में कामते हुए लख्णियां काट रहा था कि तभी तेज आदी दूफान चलने लगा और एक बड़ा पेड ब्रिजेश के उपर आगिरा जिसके नीचे दब कर ब्रिजेश की रीड की हड़ी तूट गई और उसकी मौत हो गई अपने पीछे वो पतनी सविता और दो बेटियां मालीनी और सानवी को छोड़ गया लेकिन कुछ दिन बाद ही जादा चिंता करने के कारण सविता का ब्लड प्रेशर हाई हो गया जिसकारण उसके सर की नस फट गई और उसकी भी मौत हो गई मालीनी और सानवी पर तो जैसे दुखों का पहाड ही तूट पड़ा वो दोनों बेहने अनात हो गई सानवी ने अपनी बड़ी बेहन मालीनी से कहा दीदी अब हमारा क्या होगा बिना मा बाबा के हम कैसे रहेंगे तू चिंता मत कर छोटी मैं हूँ ना हम दोनों ही एक दूसरे का सहारा बनेंगे ऐसे ही कुछ दिन बीद गए बाहर ठंड पड़ती जा रही थी वो दोनों बेहने अपनी जोपडी में बैठी रहती उन दोनों बेहनों का जैसे तैसे खाने का गुजारत चल रहा था एक रोज जब बाहर तेज ठंड थी तो मालीनी और सानवी अपनी जोपडी में बैठ कर आग दाप रही थी तब ही सानवी ने माली मीं से कहा दीदी जब मा बाबा थे तो कितना मज़ा आता था ना बाबा सर्दियों में हर हफते मुर्गी लाते थे और मा उसका हांडी चिकन बनाती थी मा के हाथों के हांडी चिकन खाने की बहुत याद आती है दीदी कि अब हमें कभी वो नसीब नहीं होगा होगा मेरी बेहन जरूर होगा वो जंगल वाले अंकल ने कहा था ना कि सरकार बाबा की मौत का कुछ मुआफ़ा हमें देगी चल उनसे मिलकर आते हैं वो दोनों सरकारी अधिकारी के पास जाते हैं देखिए सरकार का कहना है कि ब्रिजेश की मौत प्राकरतिक वजह से हुई है इसमें डिपार्टमेंट की कोई गलती नहीं इसलिए उन्होंने तो मौवजा देने से इंकार कर दिया है लेकिन तुम लोगों की हालत देखकर हम स्टाफ के लोगों ने मिलकर कुछ पैसा इखटा किया है अब ये लो 30,000 रुपए हम सिर्फ तुम्हारी इतनी ही मदद कर सकते हैं वो दोनो 30,000 रुपए लेकर घर आ गई लेकिन उस रात मालीनी को बिलकुल भी नीन नहीं आई वो रात भर सोचती रही ये पैसे एक ना एक दिन तो खत्म हो जाएंगे लेकिन उसके बाद हमारा गुजारा कैसे चलेगा सोचते सोचते कब उसकी आँख लग गई उसे पता ही ने चला फिर अगले दिन मालीनी बाजार से थोड़ा चिकन ले आई और जिस हांडी में उसकी मा चिकन बनाती थी उस मिट्टी की हांडी में वो चिकन बनाने लगी उस दिन उन दोनों ने कई दिनों बाद पेट भर कर खाना खाया एरे वा दिदी आपके हाथों में तो बिलकुल मा के हाथों जैसा स्वाद है बलकि सच कहूं तो इसमें तो मा की बनी चिकन हांडी से भी बढ़कर स्वाद आ रहे वावा इस ठट में तो आज चिकन हांडी खाने का मज़ा ही आ गया काश तुमारी हांडी चिकन की दुकान होती तो मैं दिन में कई बार खाती उसकी बात सुनकर मालीनी को एक आईडिया आया और उसने जरूरी सामान खरीता फिर ठेला लगा कर हांडी चिकन बेचने लग गई आईए आईए स्वादेश्ट हांडी चिकन काईए अरे वा बच्चों तुमने भी काम शुरू कर दिया बढ़िया है बढ़िया है वैसे कितने की है एक प्लेट हाँ काका घर चलाने के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा न चालिस रुपे का है हांडी चिकन लगा दू हाँ हाँ जरूर जरूर वा भई वा क्या बात है क्या स्वाद है इसमें ऐसे दोनों बेहने भरी ठर्ड में सारा दिन खड़े रहकर हांडी चिकन बनाती उनकी कमाई थोड़ी बहुत होई जाय करती ऐसे ही एक रोज उनके ठेले पर एक आदमी आया उसने जब उनके हांडी चिकन का स्वाद चका तो उसने दोनों बेहनों को अपने होटल में पैसे मिलने लगे फिर धीरे धीरे पैसे जमा करके उन्होंने खुद का ही रेस्टरेंट खोर ली जहां उन्हें और भी अच्छी कमाई होने लगी और अब दोनों बेहनों की गरीबी पूरी तरह दूर हो गई